नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं rishi_mimansa_smachar और मैं हूं अमन सिंह वत्स आपके साथ। प्रधान पंचायत, प्रधान और जनता का आमना सामना। चुनाव का जब मौसम होता है तो प्र-, जो उम्मीदवार होते हैं उनका एक वादा होता है कि वादा नहीं विकास करेंगे, साथ दीजिए काम करेंगे। मैं पहुंच चुका हूं बल्दीराय के महुली गांव में। यहां के प्रधान हमारे साथ हैं, यहां की जनता हमारे साथ है। एक बार जोरदार तालियां यहां की जनता के लिए। तालियां। प्रधान जी, बीते पाँच सालों से आप इस गांव के प्रधान हैं, क्या-क्या किया आपने इस गांव के लिए?
सबसे पहले अपने ग्राम सभा के सब उपस्थित सम्मानगण भाई बहनों माताओं से धन्यवाद आशीर्वाद चाहता हूँ। और कार्यकाल पाँच साल के अंदर हमने जो किया आपसे ज़रूर कहूँगा, कहने जा रहा हूँ कि हमने पाँच साल में नाली खड़ंजा एवं मिट्टी का कार्य चकरोट ये कार्य किया। आवास जो है हमने जो पहले की सूची में थी नाम जिनका था वो आवास कम से कम सौ के ऊपर दिया गया। जो पात्र व्यक्ति थे, जो पात्र व्यक्ति से छूटे हुए थे सर्वे करा के वो सूची अब आ गई, उन लोगों का कुछ नाम आ गया है और अब उनको मिलने जा रहा है। इसके साथ साथ हमारे गांव में पंचायत भवन नहीं था, वो भी आया, वो बन, बन रहा है। सामुदायिक शौचालय बन गया है और घर घर जो शौचालय है वो जो ये भी गांव में सब बनवाया गया है। तो हम अपने कार्यकाल में विकास की तरफ लगे हैं और कार्य करने में जुटे हैं। जो कुछ अभी जो समय बचा है इसमें इतना लगन लगाए हैं कि और ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकें।
आपके अनुसार आपके गांव में बहुत काम कराए गए हैं, लेकिन हमारा सर्वे ये बोलता है कि गांव में ऐसे अभी बहुत से लोग हैं जिनके मकान कच्चे हैं, तमाम ऐसे लोग हैं जिनको अभी तक शौचालय भी नहीं मिला है। कैसे व्यवस्था होगी?
जी, जो ये आधार से जो इन लोगों का फीडिंग हुआ था, कुछ लोग ऐसे छूट गए हैं, अभी भी ज़्यादा नहीं छूटे हैं, दो चार लोग ज़्यादा से ज़्यादा हैं शौचालय में। उनका फिर अब वो मांगा जा रहा है और हमको ब्लॉक से आश्वासन भी मिला है कि अब जो छूटे हुए हैं उनको आधार और खाता दीजिए, उनका भी काम जारी किया हो जाएगा। और जो पात्र व्यक्ति जो हमारे आवास वाले हैं ये भी सर्वे में सब लोग आ गए हैं। इस सर्वे में अभी भी कुछ लोग जो छूट गए, जो उनका सर्वे होने के बाद जो वहाँ लिस्ट में नाम नहीं आया।
क्या लगता है आपको कि आपके गांव महुली में कितना विकास हुआ है
पूरा काम हुआ है।
और क्या होना चाहिए?
जितना आ जाए उतना।
क्या विकास अभी होना चाहिए महुली में?
अरे अभी बहुत विकास बाकी है अभी खड़ंजा बाकी है चकरोट पड़ने के लिए बाकी है अभी पेयजल की भी व्यवस्था बाकी है।
जो आपके सामने बैठे हैं ये पाँच साल प्रधान रहे हैं इस गांव के, इन्हों क्या का, क्या काम किया है इन्होंने?
हाँ। हाँ इन्होंने काफ़ी किया। इन्होंने चकरोट भी बनवाया खड़ंजा भी लगवाया पेयजल की व्यवस्था भी किया लेकिन अभी बहुत काम बाकी है।
हाँ। समस्याओं को आपकी सुनते हैं प्रधान जी।
जी।
क्या लगता है महुली में कौन सा विकास होना चाहिए?
अभी दो तीन सड़कें बाकी हैं। प्रयास चल रहा है। कुछ अगर शासन से मिलेगा मदद तब हो जाएगा।
आपके हिसाब से कितना बदला पाँच सालों में महुली?
पीछे कुछ नहीं हुआ था। जो कुछ हुआ इस प्रधानी में हुआ।
दादी क्या लगता है कितना विकास हुआ है आपके गांव में?
सब होता है।
कोई सुविधा ऐसी है वो जो आपको ना मिली हो?
नहीं मिली है भैया।
शौचालय मिला है?
हाँ।
मकान पक्के हैं?
हाँ पक्का है थोड़ के और कच्चा है।
तो प्रधान जी से कभी आपने कहा कि हमारे मकान कच्चे हैं?
हाँ कहे न।
प्रधान जी इनके मकान कच्चे हैं, कैसे व्यवस्था होगी?
इनकी नई सूची में नाम आया है, अब मिल जाएगा। पिछले सूची में नाम नहीं था, जो सर्वे सरकार कराती है। पहले दो तीन साल पहले सर्वे कराई थी 2011 में, जिन लोगों का उस सर्वे में नाम नहीं था तो वो नहीं पा सके। जो नई सर्वे आई है इसमें नाम है इनका। जब जस बजट
अब की बार जो सूची बनी है उसमें आपके अनुसार इनका नाम है, तो कब तक मिलेगा इनको आवास?
अब जब सरकार जैसे अभी तो टारगेट के हिसाब दे रही है, अभी तो थोड़ा थोड़ा करके
कार्यकाल तो आपके बस कुछ ही दिन बाकी हैं।
कुछ दिन बाकी है, लेकिन सरकार अभी ये चाह रही है कि जैसे इस समय हमारा तो हर प्रधानों का या किसानों का या पूरे मतलब देश का विकास रुक गया है कोरोना के कारण से। अब जो ये कुछ सरकार राहत पाई है तो काम चालू किया है। अब सरकार जितनी जल्दी सोच रही है कि मैं आगे काम बढ़ाऊंगा तो प्रधान का काम हित होगा, गांव का हित होगा, हमारा भी नाम होगा। यही
तो जनता आपसे क्या उम्मीद करे कि आपकी प्रधानी कार्यकाल तक इनको आवास मिल जाएगा या नहीं मिल पाएगा?
नहीं, जनता से तो जैसे हमको शासन से तो जैसे मिलता है वैसे बताते हैं, उसी तरह जनता भरोसा करती है।
हाँ। क्या लगता है दादी आपको मिल जाएगा आवास?
है तो उम्मीद कि मिल जाए।
हाँ।
हाँ मिल जाए तो अच्छा है।
क्या विकास होना चाहिए आपके गांव में?
सब विकास भा है।
कुछ और हो चाहिए?
नहीं।
दादी कौन सा विकास होना चाहिए?
सब बढ़िया है भैया जौन कुछ हुआ है।
हाँ हाँ।
हाँ।
पाँच साल में कितना विकास हुआ?
अब भैया हमका पता नहीं ना अब इस भाई पढ़ा लिखा जाना है।
अरे आप गांव में नहीं रहती हैं?
हम हमार तो कुछ नहीं बना भैया हमार कहता है प्रधान कच्चा एकदम है टटिया बांधे छपरा है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ तो प्रधान जी से कभी आपने कहा?
कही थी हरदम दी थी कहे हैं कि बने।
हाँ प्रधान जी कैसे आवास बनेगा? पाँच सालों में नहीं बन पाया।
जी इनका नाम अब की इनका तो पहला बरेता आपकी आग आ चुका है। इनका जो है कि एक दस दिन के अंदर इनका पैसा भी आ जाएगा।
हाँ बता रहे हैं दस दिन के अंदर आपका पैसा आ जाएगा। क्या आपको लगता है मिल जाएगा?
ठीक। हाँ मिल जाए।
जो काम पिछले चार सालों में नहीं हो पाया वो कुछ महीनों में हो जाए।
नहीं हो सकत है मिल जाए।
हम्म, हम्म। क्या लगता है दादा आपको कौन सा विकास होना चाहिए महुली गांव में?
विकास जो है हो रहा है इनके शासन काल में जो हुआ और शासन काल में नहीं हुआ ये तो है तारीफ़ की बात है।
हम्म हम्म हम्म
और इनके शासन काल में जो कॉलोनी है आवास है सारे मिल रहे हैं छोटे छोटे वर्गों को मिल रहा है जो मिलना चाहिए वो मिल रहा है।
हम्म।
लेकिन विकास से हमारे यहाँ नाली खड़ंजे की होना चाहिए।
कौन सा विकास होना होना चाहिए महुली में? हम्म। और कोई मामला ऐसा हो जो प्रधान जी प्रधान जी आप लोगों के बीच में पहुंचते हैं कि नहीं पहुंचते हैं?
नहीं नहीं पहुँचते हैं बराबर पहुँचते हैं ऐसी कोई बात नहीं है।
कोई और सुविधा जो प्रधान जी दे सकते हैं और अभी तक ना दिए हों?
जब उनके मतलब डिमांड में आएगा तभी तो दे पाएँगे।
हम्म। क्या लगता है आपको कौन सा विकास होना चाहिए आपके गांव में?
अरे भैया विकास भाई विकास होता है हाँ।
हम्म, और कौन सा विकास होना चाहिए?
और विकास का जो प्रधान चाहिए तो हुए।
हम्म, आप लोग इधर आ जाइए। तो पाँच सालों में कितना विकास हुआ महुली में?
अरे खड़ंजा बन लाग और एरे बनता है।
हम्म, पंचायत घर।
पंचायत घर लैटरिन बनी जगह जगह सबके लैटरिन हमरो बनी है।
हम्म, हम्म,
सब विकास होता है भैया।
और कौन सा विकास होना चाहिए क्या लगता है? विकास कौन सा और होना चाहिए? काम कौन सा अभी नहीं हुआ है गांव में? जल निकासी की समस्या है?
हाँ नाली वाली बनी
नाली वाली बनी है कि नहीं बनी है?
बनी है।
आवास अभी कुछ लोग हैं उनके मकान कच्चे हैं, आपके पक्के हैं कच्चे हैं?
हाँ कच्चे हैं।
हाँ, तो कब पक्के बनेंगे?
और प्रधान जब चाहिए तब बने।
तो प्रधान जी से अभी कभी आपने कहा
नहीं कहा कहा है कहा है कहा तहाँ कि हो जाए कहीं के हो जाए।
तो क्या कहा उन्होंने? कब हो जाएगा? आपको लगता है कि जो काम पिछले चार सालों में नहीं हो पाया वो चार महीनों में हो जाएगा?
हाँ विश्वास है। विश्वास है कि हो जाए।
विश्वास है प्रधान जी, जनता का आपसे विश्वास है। और कोई सवाल करना चाहता है प्रधान से अपने? कुछ पूछना चाहते हैं? दादा एक मिनट। अच्छा अच्छा अच्छा। कौन सा विकास होना चाहिए गांव में?
हो रहा है जो विकास होना चाहिए।
और कौन सा विकास होना चाहिए?
और तो ऐसा होना चाहिए नाली वाली जो अभी बाकी है वो भी नाली वाली बन जाए तो ज़्यादा ही ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
हाँ।
क्या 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 लगता है क्या क्या विकास हुआ है अभी तक और क्या होना चाहिए?
जैसे कि जहाँ कि वो आवास वावास आया पंचायत घर भी बन रहा है लेटरिन भी बनी हुई है सबके यहाँ घर घर पर लेटरिन बनी है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे जो गरीब लोग हैं ज़्यादा उनका आवास भी जैसे जो ज़्यादा गरीब हैं उनका आवास ज़्यादा जल्दी आ जाए ज़्यादा ही ठीक है।
हम्म। तो ये महुली की जनता थी हमारे साथ, इनकी तमाम समस्याएं हैं। कई लोग ऐसे हैं जिनके आवास कच्चे हैं और शौचालय भी अभी बहुत से लोग हैं जिनको नहीं मिल पाया है। जल निकासी की भी लोग बता रहे हैं कि समस्याएं हैं, तो कब तक दूर हो जाएंगी ये समस्याएं प्रधान जी?
शौचालय के तो आधार तो आज ही फीडिंग में मांगा गया, आज ही उन लोगों का जाएगा।
और आवास जो है, आवास तो सरकार जैसे जिस जैसे बजट है वैसे दे रही है, आ रहा है। बीच में कोरोना के कारण से रुक गया था। और जल निकासी जो है, पाँच साल में सरकार के बजट के हिसाब से जितना आया उतना किया जा रहा, आगे बजट जैसे आ जाएगा उस तरह बजट में काम किया जाएगा।
आपके हिसाब से कौन सा विकास और होना चाहिए महुली में?
अब हम हिसाब से तो हम लोग ग्राम प्रधान हैं, हमको जनता ने प्रधान बनाया तो हम ये सोचते हैं कि हमारे गांव में आरसीसी इंटरलॉकिंग ये सब बाकी है।
अब एक बार आपको प्रधान बनाया है इस जनता ने, अगर दोबारा आपकी बार फिर आपको प्रधान बनाती है तो कौन सा और विकास करेंगे इस गांव में?
सर, अब इस गांव का विकास, अब जैसे कभी कोई काम कुछ नहीं हुआ था, आपकी हमारे कार्यकाल में काम बहुत सा हुआ है और जनता भी कह रही है, जनता हमारे साथ संतुष्ट भी है। तो जो काम पीछे छूट गया, जो हो गया है हो गया है, जो छूटा हुआ काम है उसी को आगे बढ़ाने के लिए हर गलियों में आरसीसी इंटरलॉकिंग और जो कहीं अभी नाली बनने का काम है, ये सारा काम आगे का काम किया जाएगा, दोबारा मौका मिलेगा तो।
तो ये थे हमारे साथ बल्दीराय ब्लॉक के महुली प्रधान, यहाँ की जनता हमारे साथ थी, यहाँ के प्रधान हमारे साथ थे। जनता ने बहुत से सवाल किए, प्रधान ने उनके जवाब भी दिए। जनता संतुष्ट हुई कि उन, उन्होंने उम्मीद की कि जो कार्य अभी तक नहीं हो पाया है वो हो जाएगा। तो हम भी लेते हैं यहाँ से विदा, आप इंतज़ार कीजिए अगली पंचायत का। धन्यवाद।
खबरों की दुनिया में सच का साथी। तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करिए rishi_mimansa_smachar को।